ओम शांति। सुनते हैं आज की रात्रि कहानी। कहानी का शीर्षक है आत्मिक स्नेह गाथा। अम्मा, आपके बेटे ने मनी ऑर्डर भेजा है। डाकिया बाबू ने अम्मा को देखते अपनी साइकिल रोक ली। अपनी आँखों पर चढ़े चश्मे को उतार आंचल से साफ कर वापस पहनती अम्मा की बूढ़ी आँखों में अचानक एक चमक सी आ गई। बेटा, पहले ज़रा बात करवा दो। अम्मा ने उम्मीद भरी निगाहों से उसकी ओर देखा, लेकिन उसने अम्मा को टालना चाहा। अम्मा, इतना टाइम नहीं रहता मेरे पास कि हर बार आपके बेटे से बाप की बात करवा सकूँ। डाकिए ने अम्मा को अपनी जल्दबाजी बताना चाहा, लेकिन अम्मा उससे चिरौरी करने लगी। बेटा, बस थोड़ी देर की बात ही तो बात है। अम्मा, आप मुझसे हर बार हर बार बात करवाने की जिद ना किया करो। यह कहते हुए वह डाकिया रुपए अम्मा के हाथ में रखने से पहले अपने मोबाइल पर कोई नंबर डायल करने लगा। लो अम्मा, बात कर लो, लेकिन ज़्यादा बात मत करना, पैसे कटते हैं। उसने अपना मोबाइल अम्मा के हाथ में थमा दिया। उसके हाथ से मोबाइल ले फ़ोन पर बेटे से हालचाल लेती अम्मा मिनट भर बात कर ही संतुष्ट हो गई। उनके झुर्रीदार चेहरे पर मुस्कान छा गई। पूरे हज़ार रुपए हैं अम्मा, यह कहते हुए उस डाकिया ने सौ सौ के दस नोट अम्मा की ओर बढ़ा दिए। रुपए हाथ में ले गिनती करती अम्मा ने उसे ठहरने का इशारा किया। अब क्या हुआ अम्मा? यह सौ रुपये रख लो बेटा। क्यों अम्मा? उसे आश्चर्य हुआ। हर महीने रुपए पहुँचाने के साथ साथ तुम मेरे बेटे से मेरी बात भी करवा देते हो, कुछ तो खर्चा होता होगा ना। अरे नहीं अम्मा, रहने दीजिए। वह लाख मना करता रहा, लेकिन अम्मा ने ज़बरदस्ती उसकी मुट्ठी में सौ रुपये थमा दिए और वह वहाँ से वापस जाने को मुड़ गया। अपने घर में अकेली रहने वाली अम्मा भी उसे ढेरों आशीर्वाद देती अपनी देहरी के भीतर चली गई। वह डाकिया भी कुछ कदम ही आगे बढ़ा था कि किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। उसके उसने पीछे मुड़कर देखा तो उस कस्बे में उसके जान पहचान का एक चेहरा सामने खड़ा था। मोबाइल फ़ोन की दुकान चलाने वाला राम प्रवेश को सामने पाकर वह हैरान था। भाई साहब, आप कहाँ, यहाँ कैसे? आप तो अभी अपनी दुकान पर होते हैं ना। मैं यहाँ किसी से मिलने आया था, लेकिन मुझे आपसे कुछ पूछना है। राम प्रवेश की निगाहें उस डाकिया के चेहरे पर डाकिए के चेहरे पर टिक गए। जी पूछिए भाई साहब। भाई आप हर महीने ऐसा क्यों करते हो? मैंने क्या किया है भाई साहब? राम प्रवेश के सवलिया निगाह निगाहों का सामना करता वह डाकिया तनिक घबरा गया। हर महीने आप इस अम्मा को भी अपनी जेब से रुपए भी देते हो और मुझे फ़ोन पर इनसे इनका बेटा बनकर बात करने के लिए भी रुपए देते हैं। ऐसा क्यों? राम प्रवेश का सवाल सुनकर डाकिया थोड़ी देर के लिए सकपका गया। मानो अचानक उसका कोई बहुत बड़ा झूठ पकड़ा गया हो, लेकिन अगले ही पल उसने सफ़ाई दी। मैं रुपए इन्हें नहीं, अपनी अम्मा को देता हूँ। मैं समझा नहीं। उस डाकिया की बात सुनकर राम प्रवेश हैरान हुआ, लेकिन डाकिया आगे बताने लगा, इनका बेटा कहीं बाहर कमाने गया था और हर महीने अपनी अम्मा के लिए हज़ार रुपए का मनी ऑर्डर भेजता था। लेकिन एक दिन मनी ऑर्डर की जगह इनके बेटे ने के एक दोस्त की चिट्ठी अम्मा के नाम आई। उस डकिए की बात सुनते राम प्रवेश की को की जिज्ञासा हुई। कैसी चिट्ठी, क्या लिखा था उस चिट्ठी में? संक्रमण की वजह से उनके बेटे की जान चली गई, अब वह नहीं रहा। फिर क्या हुआ भाई? राम प्रवेश की जिज्ञासा दुगनी हो गई, लेकिन डकिया ने, डाकिए ने अपनी बात पूरी की। हर महीने चंद रुपयों का इंतज़ार और बेटे की कुशलता की उम्मीद करने वाली इस अम्मा को यह बात बताने की मेरी हिम्मत नहीं हुई। मैं हर महीने अपनी तरफ़ से इनका मनी ऑर्डर ले आता हूँ। लेकिन यह तो आपकी अम्मा नहीं है ना? मैं भी हर महीने हज़ार रुपये भेजता था अपनी अम्मा को, लेकिन अब मेरी अम्मा भी कहाँ रही? यह कहते हुए उस डाकिया की आँखें भर आई। हर महीने उससे रुपए ले अम्मा से उनका बेटा बनकर बात करने वाला राम प्रवेश उस डाकिया का एक अजनबी अम्मा के प्रति आत्मिक स्नेह देख निशब्द रह गया। कहीं पढ़ा था, पैसा भी ज़रूरी है, ज़रूरत भी ज़रूरी है, मशीनी दौर है साहब, ख्वाहिशें फिर भी अधूरी है। रह गई किसको कहाँ अब दरकार अपनों की, ओढ़ कर मुस्कान रिश्तों की, दिखना सुंदर ज़रूरी है। क्या कीजिएगा होकर जज्बाती इस ज़माने में, बस उम्र बीती जा रही है प्लास्टिक कमाने में। आज मानव के पास अति आधुनिक जीवन जीने की हज़ारों कल्पनाएँ हैं, पर जीने के लिए उसकी यह कल्पनाएँ क्या उसे कोई सुख का अनुभव दे रही है? मानव वर्तमान के सुख से अनजान होकर अपने अनिश्चित भविष्य की तलाश में प्राप्त सुख की गरिमा भूल जाता है और दुखी जीवन व्यतीत करने लगता है। यद्यपि भारतीय जीवन दर्शन में अर्थ को तीसरा सुख ज़रूर माना, परंतु हृदय से नहीं, मजबूरी से, क्योंकि साधनों से जीवन को गति मिलती है और नियमित जीवन को लक्ष्य में रखने से ही जीवन अपने लक्ष्य की तरफ़ अग्रसर हो सकता है। इसे हम इस युग की ज़रूरत इस कह सकते हैं। ऐसे ही स्नेह वात्सल्य की भावना है। किसी स्त्री का अपने पुत्र के प्रति जो लगाव या प्यार है, उस, उसे स्नेह शब्द से निरूपित कर सकते हैं। मेरा मानना है कि अनजान व्यक्ति से आत्मीयता दर्शाने से अनदेखे अनकहे सुख की अनुभूति होती है। एक बार आप भी प्रयास करके ज़रूर देखिए। अच्छा, ओम शांति।